बातें मतलब पिछले काफ़ी टाइम से चल रही थी और मतलब बहुत बार था कि भैया पबजी बैन होगा, नहीं होगा, हो सकता है या जो भी है। तो फाइनली दोस्तों अभी 2 सितंबर की आज की ये प्रेस रिलीज फिलहाल आपके सामने है, जहां पे पूरी डिटेल्ड लिस्ट है 118 ऐप्स की जिनको इंडियन गवर्नमेंट ने दोस्तों बैन किया है। मतलब 30 जून को दोस्तों बैन किया था टिकटॉक को और उसके अलावा और बहुत सारी ऐप्स थी। बीच में हम बातें कर रहे थे कि यार और बाकी ऐप्स भी बैन हो सकती हैं, गवर्नमेंट के पास में काफ़ी बड़ी लिस्ट है जिसको जो है वो अभी एनालाइज किया जा रहा है। और फिलहाल दोस्तों एकदम लेटेस्ट अपडेट यही कि पबजी के साथ टोटल 118 ऐप्स बैन हो गई हैं। पबजी, पबजी लाइट, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे वी चैट फॉर वर्क और इसके अलावा मतलब तरह तरह का बहुत सारा चीनी मसाला था जिसको कंप्लीटली गवर्नमेंट दोस्तों।
हो डिटेल में, बट ये सच है कि दोस्तों अब PUBG MOBILE जो गेम है उसे बैन कर दिया गया है IT minister द्वारा। था उसी तरह से दोस्तों ये जो PUBG MOBILE गेम है वो भी चलना बंद हो जाएगा, मतलब आप खेलने की कोशिश करोगे नहीं चल पाएगा। हाँ दोस्तों बहुत सारे ऐसे स्ट्रीमर है जिनका जो पूरा दोस्तों वर्क है वो पूरा का पूरा पबजी पे डिपेंड है। तो कहीं ना कहीं जाके ये एक दुख भी लगता है, थोड़ा सा सैड भी फील होता है कि यार PUBG MOBILE जो गेम है वो बैन हो गया है। बट अगर देखा जाए तो दोस्तों जो इंडिया का पूरा यूथ है वो पूरा का पूरा दोस्तों यहाँ पर ये PUBG MOBILE गेम में ही घुसा पड़ा है। तो अब देखो दुख भी लगता है क्योंकि इस गेम को पर्सनली मैं भी खेलता हूँ, मुझे भी ये गेम अच्छा लगता है, बट सीरियसली बताऊँ मैंने आज तक इस पर एक रुपये भी खर्च नहीं करे और ना ही मुझे इसकी एडिक्शन है। बट जो यूथ है वो कुछ ज़्यादा ही एडिक्ट हो चुका है इसके ऊपर, तो कहीं ना कहीं लगता है कि चलो ठीक है बैन हो गया, बट कहीं ना कहीं कुछ लोगों के लिए मुझे दुख भी लगता है कि ये बैन क्यों हुआ। जो PUBG MOBILE ऐप है दोस्तों ये एक चाइनीज़ एप्लीकेशन है। यस, चाइना ने इसे डेवलप किया है। पबजी पीसी दोस्तों साउथ कोरिया का है, लेकिन दोस्तों जो PUBG MOBILE है वो चाइना ने डेवलप किया है। और कहीं ना कहीं दोस्तों इसका इसका हाथ जो है, चाइना का जो हाथ है दोस्तों वो PUBG MOBILE ऐप में भी है। एंड अभी ये गेम आप शायद अभी चल रहा होगा, लेकिन कुछ समय बाद दोस्तों ये चलना बंद हो जाएगा। आई होप अब देखते हैं आगे जाके कि ये परमानेंट बैन होगा या फिर टेम्परेरी बैन है, क्योंकि इस पर I know आगे तो मेरे ख्याल से कोर्ट में केस फाइल वाइल किया जाएगा, तो उसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में आने वाले समय में पता चलेगा। देखते हैं आगे क्या होता है दोस्तों। फिलहाल के लिए तो ये एप्लीकेशन, ये गेम बैन हो चुका है।